आज है अपने तारा सिंह का जन्मदिन। वो तारा सिंह जिन्होंने हैंड पंप उखाड़ पाकिस्तान में जाकर मचा दिया था गदर। अब पाकिस्तानियों को तो तारा सिंह के जन्मदिन पर कोई खास खुशी नहीं होगी, लेकिन हम हिंदुस्तानियों के लिए ये दिन काफी खास है। अरे अब बात ही ऐसी है, दुश्मन का दुश्मन तो दोस्त ही होगा ना। अब तो शकीना भाभी भी हिंदुस्तान में है। खैर निजी जिंदगी में आजकल फिर पाकिस्तान से दिल लगा बैठी हैं शायद। तो चलिए आज हम जानते हैं तारा सिंह यानी कि sunny deol से जुड़ी कुछ खास बातें। sunny deol का जन्म उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ में दिग्गज अभिनेता धर्मेंद्र के घर में हुआ था। sunny deol हिंदी Cinema के एक ऐसे actor रहे हैं जो कभी भी ऑन स्क्रीन आइडल हीरो वाली इमेज में नहीं जचे, लेकिन अपनी बेहतरीन अदाकारी, जोरदार एक्शन और ऑफ स्क्रीन बिंदास मिजाज से हमेशा फैंस के दिलों को जीतते रहे हैं। अपने SUNNY पाजी को बचपन से ही अभिनय का बहुत शौक था, जिसके कारण उनके पिता धर्मेंद्र ने उन्हें Acting की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड भेज दिया और वो वहां से वापस आए तो फ़िल्म बेताब से उन्होंने फ़िल्म इंडस्ट्री में अपना डेब्यू किया। वहीं बेहद रोचक बात यह है कि sunny deol की शादी मात्र चौदह साल की उम्र में ही गुपचुप तरीके से पूजा के साथ हो गई थी। जी हाँ, सही सोच रहे हैं आप। sunny deol की असली जिंदगी की शकीना का नाम ही है पूजा deol. Filmy दुनिया में सितारे अक्सर डाइवोर्स और ब्रेकअप करते रहते हैं, लेकिन वहीं sunny deol ने अपने बचपन के प्यार से अपनी शादी कई मुश्किलों के बाद भी रचाई और दोनों आज भी एक दूसरे के साथ बेहद खुश रह रहे हैं। चलिए जानते हैं एक और किस्सा जिसे सुनकर आप भी जाएंगे चौंक। sunny deol शाहरुख खान के साथ फ़िल्म डर में काम किए थे। फ़िल्म अच्छी चली, लेकिन SUNNY को ज्यादा ना पसंद करके लोगों ने शाहरुख खान को खूब प्यार दिया था। ये बात sunny deol को गवारा नहीं हुई और उन्होंने उस फ़िल्म के डायरेक्टर से बहस करनी शुरू कर दी। बहस के दौरान ही sunny deol को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने अपना हाथ पॉकेट में डाल रखा था और गुस्से में उन्होंने अपने पैंट के पॉकेट को उनके सामने ही फाड़ दिया। ऐसी ही चटपटी खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे वीडियो शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।